मकर राशि, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि 15th to 31 अक्टूबर आपकी लव लाइफ के लिए कैसा रहने वाला है, क्या बदलाव आने वाले हैं, आपके पार्टनर की फीलिंग्स आपके लिए क्या होगी और क्या गाइडेंस आपके लिए है। कुछ यूनिवर्स के मैसेजेस, एंजल मैसेजेस भी हम देखने वाले हैं और लास्ट में हम चेक करेंगे कि क्यों बार बार ब्लॉकेज आ जाती है आपकी लव लाइफ में, क्या ऑब्स्टिकल्स है। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये जनरल रीडिंग है, ज़रूरी नहीं कि सारे मैसेजेस आपके साथ रेजोनेट हो। जो मैसेज आपको लगता है आपके लिए है सिर्फ उसी को फॉलो करिए, बाकी को जाने दीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। मकर राशि 15th to 31 अक्टूबर तक आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है। ओके, आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है। ठीक है, यहाँ पर हम क्लैरिफाई करेंगे 5 ऑफ कप्स को। ओके, अगेन 55 की एनर्जी यहाँ पर है। ठीक है, मकर राशि 15th to 31 अक्टूबर तक आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है। ओके, मकर राशि में यहाँ पर 55 की एनर्जी देख रही हूँ और 55 दोनों ही बहुत नेगेटिव कार्ड यहाँ पर है। तो मैं ये देख रही हूँ कि कुछ ऐसे चेंजेस होंगे जो बहुत ही आपको तकलीफ़ दे रहे हैं। या तो अभी ही आपका ब्रेकअप चल रहा है या फिर आप किसी रिश्ते से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हो। बहुत ही ऐसा लग रहा है टॉक्सिक रिश्ते में आप फंसे हुए हो जिससे बाहर निकलना चाहते हो लेकिन निकल नहीं पा रहे हो। तो ये 15 दिन जो है उस टॉक्सिक रिश्ते से आपको बाहर निकालेगा 100% और एक नई एनर्जी के साथ, नई लाइफ के साथ आप आगे बढ़ोगे। कुछ टाइम मुझे यहाँ पर दिख रहा है, हो सकता है 20-21 तारीख तक हो सकता है कि आप थोड़ा सा पेन में रहें, आपको बार बार उस बातों को याद करें और मूव ऑन करना इजी नहीं होता है। लेकिन मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि फिर भी बहुत जल्दी, बहुत ही जल्दी आप वहाँ से बाहर निकल जाओगे। हो सकता है सराउंडिंग आपके बहुत क्लोज फ्रेंड्स हैं जिनके सपोर्ट से, जिनकी गाइडेंस से आप बहुत अच्छे से बाहर निकल जाओगे इन सब चीज़ों से।
अंडरस्टैंडिंग कार्ड कहता है कि यस, उसके बाद जब आप पूरी तरह से निकल जाओगे ना, आपको लगेगा कि अरे एक्चुअली मुझे फ्रीडम तो लाइफ में अब मिली है, मैं अपनी फ्री will को एंजॉय ही नहीं कर पा रहा था या कर पा रही थी इतने टाइम तक। तो बहुत एक नुकसान के बाद, ये कहूँगी कि एक दर्द के बाद एक नई एनर्जी भी यहाँ पर मुझे दिख रही है। इन 15 दिनों में ही दोनों ही चीज़ों का अनुभव आप करोगे, ठीक है। फिफ्थ चक्रा मुझे यहाँ पर दिखा रहा है कि यस, बहुत जो आपको अटैचमेंट है किसी पर्सन से, आपको ऐसा लगता है कि मैं पूरी तरह से इस पर्सन के साथ कनेक्ट हूँ और मैं बाहर निकल ही नहीं सकता या नहीं निकल सकती, तो आप देखेंगे कि एक अलग ही एनर्जी, अलग ही ताकत आप में आएगी और आप कहोगे बस बहुत हो गया, अब जाओ तुम मेरी ज़िंदगी से। <laughs> तो वो वाली एनर्जी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। और आप अपने दिल की, अपने मन में जितनी भी बातें थी जो आप नहीं कह पा रहे थे, इतने टाइम से घुट रहे थे, आपको ऐसा लग रहा था कि इतना पेन मुझे हो रहा है, तो वो सारी बातें आप उस पर्सन को सुनाने वाले हो, सब कहने वाले हो आपको उसको। देखो 555 की एनर्जी है। डिवाइन चाहता है कि आप इस रिश्ते से बाहर निकल जाओ, डिवाइन चाहता है कि आप इस पेन से बाहर निकल जाओ। किसी भी तरह का पेन अगर आपकी लाइफ में चल रहा है तो यहाँ पे यूनिवर्स आपको ब्लेसिंग्स देगी, डेफिनेटली देगी कि तुम इस पेन से बाहर निकलो, तुम्हें इस पेन में नहीं रहना चाहिए, अपनी फ्री will enjoy करो, अपनी फ्रीडम को एंजॉय करो। और एंजल ऑफ बैलेंस कार्ड भी ये कहता है कि यस, हो सकता है इस अमावस के बाद आपकी लाइफ में खुशियाँ आ जाएं, आपके जो भी स्ट्रगल है वो ख़त्म हो जाए। और यहाँ पे थर्ड चक्र भी दिखाता है कि आप अब अपने सक्सेस, अपनी लाइफ में अपने गोल्स, इसी पे फोकस करना सीख जाओगे। सक्सेस कार्ड है देखिए, तो एक कहते हैं ना, एक ऐसा कुछ अचीव कर लेना जो एक्चुअली चाहिए था आपको लाइफ के लिए, तो वो इन 15 दिनों में आप फील करोगे। अब ये सक्सेस ज़रूरी नहीं होती है कि हमें मनी से रिलेटेड ही सक्सेस हो, अपनी जॉब से रिलेटेड ही हो, नहीं, लाइफ में एक सही डायरेक्शन मिल जाना भी बहुत बड़ी सक्सेस होती है। तो वो एक नया डायरेक्शन मुझे आपको यहाँ पे मिलता हुआ नज़र आ रहा है। जो एक गलत रिश्ते में आप फंसे हुए थे उससे आप बाहर निकलने वाले हो। और अगर हो सकता है कि आपको कुछ पता नहीं था कि आप गलत रिश्ते के साथ हो, तो उसकी सच्चाइयाँ हो सकता है आपके सामने आ जाए, आपके सामने कुछ ऐसे प्रूफ आ जाए जो कि आपको बता दे कि तुम कैसे पर्सन के साथ में अपना टाइम ख़राब कर रहे हो। तो ये वो वाली एनर्जी मुझे दिख रही है, बहुत ही इनिशियल एनर्जी है जिस पे आप बहुत ज़्यादा विश्वास करते हो, जिस पे आप बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हो, उसी से ही आपको धोखा मिल सकता है। तो कुछ टाइम पेन में भी रह सकता है, तो कुछ टाइम आप आगे बढ़ भी जाओगे, बहुत आसानी से बाहर भी निकल जाओगे उस सिचुएशन से। ऑल टाइड अप, देखिए ये कार्ड की एनर्जी जिसमें बहुत हर तरह से फंसे हुए रहना, स्थिति से निकल नहीं पाना, जबकि सराउंडिंग एनर्जी बहुत अच्छी है। देखिए यहाँ पर प्यार भी है, यहाँ पर खुशियाँ भी है, सब कुछ है, लेकिन आप उस पल को एंजॉय नहीं कर पा रहे हो। अब ये कौन सा टॉक्सिक रिलेशन है ये आप जानते हैं बहुत अच्छे से, और अगर मुझे बताना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। सो ये जो टॉक्सिक रिलेशन है उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा दुखी रहते हो, और मैं यहाँ देख पा रही हूँ कि इस टॉक्सिक रिलेशन से आपको आसानी से छुट्टी मिलने वाली है। आप एक किसी पर्सन के साथ कनेक्ट होने की तो नहीं कहूँगी, लेकिन यस, मन में अगर किसी के लिए क्रश है तो उसके साथ आप लास्ट ऑफ अक्टूबर आप उसके साथ आगे बढ़ सकते हो, उसके साथ टाइम स्पेंड कर सकते हो। ये नहीं कहूँगी कि बहुत जल्दी फ्रेंडशिप हो जाएगी, बट हाँ, एक नया डायरेक्शन आपको मिल जाएगा। चलिए देखते हैं मकर राशि, बार बार आपकी लव लाइफ में ब्लॉकेज क्यों आ जाती है। मकर राशि, आपकी लाइफ में बार बार ब्लॉकेज क्यों आ जाती है? उफ, बहुत लड़ाई झगड़े, आर्ग्यूमेंट्स, मुझे ये सब नज़र आ रहा है यहाँ पर। देखिए अगेन बहुत जल्दी जल्दी ब्रेकअप कर लेना, आगे बढ़ जाना। उफ, क्या ऑब्स्टिकल्स है? तो मुझे यहाँ पर लग रहा है आपको किसी पे विश्वास नहीं होता। सबसे पहला मैसेज आपके लिए, आप किसी पे भी ट्रस्ट नहीं करते हो। आप जिसके साथ भी कनेक्ट होते हो आपको ऐसा लगता है कि ये मुझे चीट कर रहा है, और बार बार आप उस पर शक करते हो, उसे बोलते हो कि मुझे तुम पे विश्वास नहीं है, शक है। सो आप उन्हें धमकी देते हो बार बार कि मुझे तुम्हारे से साथ नहीं रखना है, मैंने ब्लॉक कर दिया, मैं बाहर निकल गया, और आप मूव ऑन करने की कोशिश करते हो। आना है आपको वापस, वापस आओगे वहीं पे ही, सरेंडर कर देते हो एनर्जी को कि जो होगा देख लेंगे, भगवान को जो मंजूर होगा देख लेंगे। फिर से आप प्रे करोगे उसके लिए, फिर से मैनिफेस्ट करना स्टार्ट कर दोगे, क्योंकि मन में तो वो ही है, और फिर से वापस लाइफ में आ जाओगे। लेकिन आपको क्या लगता रहता है कि मेरे साथ चीटिंग हो रही है। इस बात को लेकर आप बार बार बहुत आर्ग्यूमेंट करते हो, और यही एक रीज़न है कि अभी तक आप किसी भी रिश्ते में परमानेंट नहीं हो, किसी भी रिश्ते में बहुत ज़्यादा हैप्पी नहीं रह पाते। अगर परमानेंट हो तो भी बार बार झगड़े बहुत होते हैं, इन आउट की सिचुएशन चलती ही रहती है कंटिन्यू। तो ऐसा अगर होगा तो किस तरह आप मतलब अपनी लव लाइफ को सेटल करोगे, आपको सोचना चाहिए। The hanged man कहता है कि आप खुद कंफ्यूज रहते हो, अपने मन से खुद कंफ्यूज हो, आप अपने मन से खुद परेशान हो, आपके मन को किसी ने ऐसा करके रखा है ब्लॉक के बस। आपको पता सब है, आपको भगवान पे भी विश्वास है, सब कुछ है, लेकिन कहीं ना कहीं आप फिर भी उसी स्थिति में आके अटक जाते हो। आपको फिर यही लगता है कि अरे यार कैसे हो गया ये।
करने के बाद आप पछताते हो, जब कर रहे होते हो तब आपको नहीं समझ में आता कि आप क्या बोल रहे हो अपने पार्टनर से, कितना कुछ आपने सुना दिया है इतनी सी बात के लिए। तो कोशिश करें अपनी वाणी पे कंट्रोल करें, अपनी वाणी में मिठास लेकर आए ताकि अपने रिश्तों को सुधार सके। चलिए देखते हैं मकर राशि यूनिवर्स के मैसेजेस आपके लिए क्या है। यूनिवर्स के मैसेजेस देखो, थोड़ा रिलैक्स होने की ज़रूरत है यहाँ पर। एंजल मैसेजेस भी हम यहाँ ले लेते हैं मकर राशि के लिए। वाओ, यूनिवर्स आपको मैसेज दे रही है कि थोड़ा रिलैक्स हो जाओ। बहुत जल्दी जल्दी जो आप एक्शन लेते हो, बहुत जल्दी जल्दी जो गुस्सा हो जाते हो, ईगो दिखाते हो या फिर बार बार ब्रेकअप कर लेते हो, तो थोड़ा रिलैक्स करो। बहुत जल्दी जल्दी डिसीजन मत लो, किसी की गाइडेंस ले लो। अगर नहीं समझ में आ रहा है ना तो किसी की गाइडेंस ले लो, समझो कि क्यों बार बार मेरे साथ ऐसा हो रहा है, मुझ में ऐसी क्या कमियां हैं कि मैं बार बार रिश्तों को ख़राब कर देता हूँ या कर देती हूँ। तो आपको खुद को रिलैक्स करके समझने की ज़रूरत है। हो सके तो कुछ सेकंड के लिए मेडिटेशन भी करना स्टार्ट करो, जिससे कि थोड़ा दिमाग आपका शांत रहेगा, बहुत जल्दी अग्रेसिव नहीं होगा। Something lovely will grow from this. कुछ अच्छा आप कर सकते हो लाइफ में। ज़रूरी नहीं है कि हर बार मतलब कि किसी से झगड़ा करने के लिए तलवार ही उठानी पड़े, किसी को प्यार से भी हम समझा सकते हैं। तो आपको यहाँ मैसेज दिया जा रहा है कि हर बार तलवार मत उठाओ। देखो बहुत सारी तलवारें हैं आपके पास, और देखिए आप बहुत जल्दी नाराज़ भी हो जाते हो और फिर खुद को हीलिंग भी नहीं करते हो, सिर्फ भगवान से कंप्लेन करते रहते हो। ये देखो जजमेंट की एनर्जी फिर से है, ये दोनों कार्ड जजमेंट की एनर्जी को दिखाते हैं कि भगवान से बार बार कंप्लेन करते रहते हो, हे भगवान मेरे साथ ऐसा क्यों कर दिया, क्यों मेरे को ऐसी लाइफ दी, क्यों मुझे ऐसा पार्टनर दिया, क्यों मेरे पार्टनर ने मुझे चीट किया। मतलब भगवान कहता है भाई तुझे सब कुछ दे दिया, सब कुछ सेटल कर दिया, अच्छा पार्टनर दे दिया, अब तुम उसे नहीं संभाल पा रहे हो, तुम्हारी गलती है। भगवान भी आपको ये चीज़ बोलना चाहते हैं कि खुद की हीलिंग करो, हर वक्त वार करने की ज़रूरत नहीं है। It's time for healing not war. So हर वक्त सिर्फ तुम ये सोचोगे कि मैं झगड़ा करूँ, लड़ूँ और चीज़ों को छीन लूँ, जैसी चाहिए वैसी चीज़ें मेरे पास आ जाए, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। थोड़ा प्यार करना भी सीखो।
देखिए यहाँ पर क्या आया है, इमोशनल सेंसिटिविटी। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आप किसी भी को भी लेकर बहुत ज़्यादा इमोशंस ले जाते हो, बहुत इमोशनल हो जाते हो। तो ये भी एक रीज़न होता है कि कोई थोड़ा सा भी गलती करे तो आपको ऐसा लगता है अरे मेरे पर्सन ने गलती कैसे कर दी, इसने मुझे इम्पोर्टेंस कैसे नहीं दी। तो एक वो मन में फियर हो जाता है किसी को खोने का। तो हो सकता है आपके मन में वो फियर हो, इसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो। Visualize success, singing and dancing, थोड़ा अपने लिए टाइम स्पेंड करो, खुश रहने की कोशिश करो, डांस करो, गाना सुनो, अपनी सक्सेस को देखना स्टार्ट कर दो कि यस ये पर्सन मेरी लाइफ में आ गया है, मुझे ये सक्सेस मिल गई है। स्टार्ट कर दो, ऑलरेडी मैनिफेस्ट करना स्टार्ट कर दो। अर्थ एंजल कहती है कि अर्थ एंजल कहती है कि थोड़ा नेचर के साथ भी टाइम स्पेंड करो, जो आपका ये ईगो है ना वो डाउन हो जाएगा। हो सके तो मॉर्निंग में आप गार्डन में जाओ, रन करो, आप रनिंग करो, आप वॉक करो, जो आपको करना है। थोड़ी देर वहाँ बैठो, वहाँ चहचहाते पेड़ पौधों को देखो, पक्षियों को देखो, आप बहुत ही लाइट फील करोगे, बहुत ही अच्छा फील करोगे। कोशिश करो कि अपने आप को पॉजिटिव रख सको, अपनी हीलिंग कर सको, अपनी खुशियों को, अपनी खुशी के बारे में सोच सको, अपनी खुशियों को, जो भी जिस चीज़ से खुशी मिलती है वो काम कर सको। आप देखोगे आपके व्यवहार में जैसे जैसे बदलाव आएगा, आपकी लव लाइफ में ऑटोमेटिकली पॉजिटिव चेंजेस आने स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो मैं उम्मीद करती हूँ मकर राशि की आप अपने आप में बदलाव ज़रूर लेकर आओगे। बार बार जो आप कंप्लेन कर रहे हो उसकी जगह भगवान को ग्रेटिट्यूड देना स्टार्ट करोगे और खुश रहना स्टार्ट करोगे। तो ये थी आपकी रीडिंग। रीडिंग पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करोगे। Thank you so much.